तो दसवीं पास सभी युवा साथी ध्यान दें, अब सभी के लिए केंद्र सरकार गृह मंत्रालय के अधीन जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस होती है, जिनको शॉर्ट में सीएपीएफ और हिंदी में केंद्रीय अर्धसैनिक बल या आम भाषा में पैरामिलिट्री फोर्स होती है, उनमें साथी अड़तीस हजार, उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी के करीब वैकेंसी ये भारत सरकार गृह मंत्रालय की तरफ से निकाली गई है, जो एसएससी जीडी के तहत आती है, जिसे SSC GD general duty constable की वैकेंसी कहा जाता है। यह सिपाही के पद होते हैं। इसमें शैक्षिक योग्यता दसवीं पास होती है। तो सभी युवा साथी ध्यान दें पूरी डिटेल्स पर, फॉर्म में कोई मिस्टेक ना हो। सबसे पहले आपके जो फॉर्म है वो 5 सितंबर से 14 अक्टूबर तक भरे जाएंगे। जो ऑनलाइन फीस पेमेंट है वो अब सभी लोग 15 अक्टूबर रात 11 बजे तक, फॉर्म 14 अक्टूबर रात 11 बजे तक भर सकते हैं। ऑनलाइन फीस पेमेंट 15 अक्टूबर रात 11 बजे तक। आपकी फॉर्म में कोई मिस्टेक हो जाती है छोटी मोटी, उसमें सुधार का टाइम आपको 5 नवंबर से 7 नवंबर तक मिल रहा है। और इसमें जो एग्जाम डेट है संभावित वो जनवरी फरवरी 2025। इसमें पे लेवल की बात करें, ये पे लेवल 1 है, 18,000 से 56,900 अगर आप एनसीबी में सिपाही हैं, और बाकी सबके लिए लेवल 3 है, 21,700 से उनहत्तर हजार सौ, इक्कीस हजार सात सौ से उनहत्तर हजार सौ, ये आपके साथ ही लेवल 3 की इसमें सैलरी हो जाती है। अगर हम लोग पद की बात करें कि किस फोर्स में कितने पद है, तो लगभग उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी पद है। अब सभी लोग देखें, जिसमें सर्वाधिक पद बीएसएफ में कुल मिला के पंद्रह हजार छह सौ चौवन, सीआईएसएफ में इकहत्तर सौ पैंतालीस, सीआरपीएफ में ग्यारह हजार पांच सौ इकतालीस, एसएसबी में आठ सौ उन्नीस, आईटीबीपी में तीन हजार सत्रह, असम राइफल्स में बारह सौ अड़तालीस, एसएसएफ जिसकी मेरिट सबसे हाई जाती है पैंतीस, एनसीबी इसकी मेरिट भी हाई जाती है बाईस। फिर यहां पर पुरुष, यहां पर महिलाएं, ये इसमें कैटेगरी वाइज दे रखा है, एससी, एसटी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और जनरल के लिए। तो आप एक बार सभी साथी जरूर देख लीजिएगा। महिला पुरुष, महिलाओं के लिए टोटल पद अड़तीस सौ उनहत्तर है और पुरुषों के लिए टोटल पद ये आ जाते हैं साथी पैंतीस हजार छह सौ बारह। टोटल मिला के आप देखोगे उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी वैकेंसी है। पहली बात। अब आ जाता है आयु, जो जनरल कैंडिडेट है, 1 जनवरी 2025 को आपकी आयु सीमा की गणना हो रही है। 1 जनवरी 2025 को 18 से 23 वर्ष के बीच में होनी चाहिए जनरल सामान्य वर्ग की, जिसको अनरिजर्व भी कहते हैं। बाकी ओबीसी 18 से 26, 3 वर्ष की छूट शामिल है, और एससी एसटी 18 से 28। तो 1 जनवरी 2025 को जनरल कैंडिडेट की आयु पुरुष या महिला 18 से कम ना हो, 23 से ज्यादा ना हो। ओबीसी 18 से कम ना हो, 26 से ज्यादा ना हो। और 1 जनवरी 2025 को एससी एसटी की आयु 18 से कम ना हो, 28 से ज्यादा ना हो। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ये साथी टेंथ पास होनी चाहिए। कितनी? दसवीं पास केवल। आगे आ जाता है, इसमें जो मापदंड होता है वो समझ लीजिए। जो पुरुष कैंडिडेट है उनकी जनरल ओबीसी एससी ईडब्ल्यूएस जो हाइट होती है 170 सेंटीमीटर, एसटी की हाइट 162.5। वही महिलाओं में जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी एससी एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, एसटी की हाइट 150। चेस्ट, पुरुषों के चेस्ट का मापन भी होता है, नॉर्मल बिना फुलाव के 80 सेंटीमीटर, कम से कम 5 सेंटीमीटर का फुलाव। उसके बाद में इसमें शारीरिक दक्षता परीक्षा भी होती है, जिसमें मेल कैंडिडेट को 5 किलोमीटर 24 मिनट में रनिंग लगानी होती है दौड़, और महिला कैंडिडेट को 1600 मीटर साढ़े आठ मिनट में। अब आ जाता है इसका कुछ पेपर पैटर्न, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है। सबसे पहले समझिए, इसमें साथी ऑनलाइन टेस्ट होता है। सबसे क्या होता है? टेस्ट ऑनलाइन, 80 क्वेश्चन 160 नंबर का टेस्ट। उसके बाद में फिजिकल की मेरिट लगती है। इसमें सबसे पहले आपकी साथी दौड़ होती है, सबसे पहले होती है दौड़, उसके बाद में आपकी नापतोल होती है, उसके बाद में मेडिकल, फिर साथी रिजल्ट, और फिर आपकी नंबरों के हिसाब से जैसे आपने पोस्ट का चुनाव किया होगा वैसे आपका रिजल्ट आ जाता है। चलिए भैया, अब आ जाते हैं जो ऑनलाइन टेस्ट होता है, इसकी प्रक्रिया जान लेते हैं। ऑनलाइन टेस्ट की प्रक्रिया क्या है, सबसे पहले आप समझिए, यह जो टेस्ट होता है यह साथी कंप्यूटर आधारित होता है, मतलब ऑनलाइन टेस्ट आप इसे कहोगे, कंप्यूटर आधारित ऑनलाइन पेपर आप इसे कहोगे। ठीक है भैया, इसमें चार सब्जेक्ट आते हैं जिन्हें एबीसीडी कहोगे, reasoning, general knowledge, maths, English या हिंदी। भाषा में से कोई एक करना है, या तो इंग्लिश के 20 क्वेश्चन या हिंदी के, दोनों के नहीं करने। हर सब्जेक्ट के 20-20 क्वेश्चन है और सही उत्तर देने पर यदि आप सही उत्तर देते हो तो आपको 2 नंबर मिलेंगे। तो मतलब प्रत्येक सब्जेक्ट 40-40 नंबर का है। इस प्रकार टोटल 80 क्वेश्चन और 160 नंबर में से मेरिट लगती है। 60 मिनट का पेपर होता है। ये इसमें एक अहम पॉइंट है, केवल आपको एग्जाम देने के लिए 60 मिनट मिलते हैं, उसी में आपको 80 क्वेश्चन करने होते हैं। इसमें केवल हिंदी आप जल्दी कर सकते हो, जीके के क्वेश्चन भी बड़े होते हैं, जो लुसेंट टाइप आप पढ़ रहे हो उससे 30% भी नहीं आता। क्वेश्चन का पेपर का पैटर्न जीके में भी बदल गया है, लंबे लंबे क्वेश्चन होते हैं, कभी कभी तो हम पे भी सॉल्व नहीं होते, जबकि इतना ज्यादा अनुभव और इतना ज्यादा समय हो गया है पढ़ाई करते हुए। मैथ और रीजनिंग बहुत ही टू दी पॉइंट कॉन्सेप्ट आधारित, कोई ज्यादा समय लेने वाले नहीं। पेपर बनाने वाला भी जानता है कि 80 क्वेश्चन को 60 मिनट में करना है, तो कहां किस चीज को हार्ड देना है, किस चीज को इजी देना है। तो 160 नंबर में से फाइनल मेरिट लगती है, लेकिन मेरिट अगर आप देखोगे तो उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, हरियाणा, ये जो उत्तर के राज्य हैं इनकी मेरिट बहुत अच्छी जाती है। 120, 130 के लिए आप ट्राई मत करना, इस बार 140, 142 इस प्रकार से गई है। तो आप अभी अपना माइंड मेकअप कर लीजिए फॉर्म भरने से पहले, क्या आप इसमें क्या करना चाहते हैं, सिलेक्शन लेना चाहते हैं या केवल एग्जाम देकर एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं कि भी मैंने भी दिया था, उससे कोई फायदा नहीं है। अगर तुम to the point previous year को आधार बनाकर अच्छे टीचर अच्छी जगह पढ़ते हो, मैं चैलेंज देके जैसे मैंने यूपीपी में ठोक के कह दिया था, भरोसा कर लेना इन हाथों पर, इस इंसान पर आपका भरोसा टूटेगा नहीं पेपर में। तो साथियों ये आपका हो जाता है। इसमें जो पेपर आता है वो तेरह के करीब भाषाओं में आता है, इंग्लिश और हिंदी, इंग्लिश और हिंदी में आती है। दूसरी बात, इसमें नेगेटिव मार्किंग केवल 0.25 अंक की है, सही के लिए दो नंबर मिलेंगे और अगर आप गलत उत्तर देते हो तो 0.25 नंबर कटेगा केवल। सिलेबस बहुत ही इजी है, जो रीजनिंग का जनरल सिलेबस होता है, अलग से भी मैं वीडियो कर दूंगा, आप उसे अच्छे से मैथ्स, रीजनिंग, जीके, हिंदी या इंग्लिश चारों के सब्जेक्ट के अच्छे से आप जो स-, इनका सिलेबस होता है इसको अच्छे से नोट कर लेना, क्योंकि इसमें तो केवल ऊपर ऊपर टॉपिक दिए, मैं आपको सिलेबस में पूरी एक एक चीज डीपली बता दूंगा, जिसे कम से कम आप नोट करके जहां आप पढ़ते हैं वहां पर आप इसे उतार सके। और सिलेबस अगर आपने अच्छे से उतारा, सिलेबस आपका अच्छे से नोट है, तो आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलता है कि भाई मुझे कौन कौन से टॉपिक मेरे हो गए, कौन कौन से मेरे टॉपिक नहीं हुए। अब आ जाता है तैयारी का। तो साथ ही हमारी जो exampur ऑफिशियल एप्लीकेशन है उस पर हमने बहुत ही कम कीमत पर मात्र दो सौ उनचास रुपए का यह एक सलामी बैच निकाला है। अब कहोगे सर इतना कम क्यों, इसमें तो प्रीवियस ईयर की किताब भी नहीं आएगी। तो आपका भरोसा, मैं जानता हूं कि आप लगातार एग्जाम की तैयारी करते हैं, अलग-अलग फॉर्म भरते हैं, उतनी फीस नहीं हो पाती, तो फीस के चक्कर में आप अच्छा कंटेंट ना छोड़ें। फीस के चक्कर में आप ऐसे ना सोचें कि भाई ये लक्ष्य है बच्चा, ये जो उम्र है ना, इसका अंदाजा ओवरेज होने के बाद में पता चलता है। आप एक अच्छा कंटेंट पढ़ें, कम फीस में भी आप देखेंगे कि किसी भी ऑफलाइन किसी भी ऑनलाइन से एक परसेंट भी नीचे नहीं होगा। आप ये कहोगे सर आपने क्या बना दिया मुझे चार महीने में, अगर ये तुम्हारे से ना निकले तो नाम बदल देना आके। ये भरोसा है, ये ढाई सौ रुपए लेके तुम्हारे में अमीर नहीं बन जाऊंगा, लेकिन ये भरोसा दे रहा हूं कि इसी से तुम पेपर में पेपर का सुअर बना दोगे जैसे यूपी पुलिस में बनाया। ये भरोसा है मां सरस्वती बाबा खाटू श्याम जी पर। टचवुड की तुम जाओगे ना और जब पेपर दे के आओगे चेहरे पर नूर होगा, नाचते गाते झूमते हुए निकलोगे एग्जाम सेंटर से, यह वादा है। बैच की बात मैं इसलिए करता हूं क्योंकि लेटेस्ट पैटर्न पर छह छह सात सात घंटे की लाइव क्लास, लेटेस्ट पैटर्न पर पहले साथी पूरी की पूरी थ्योरी हर सब्जेक्ट की अच्छे से, फिर उसी थ्योरी के आधार पर पिछले 10 साल के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो भी एसएससी ने उस टॉपिक से पूछे, ना केवल एसएससी जीडी में पूछे, उससे भी बड़े लेवल में पूछे होंगे, वो क्वेश्चन भी तुम कर पाओगे। साथी ये 12 महीने की वैलिडिटी है, 10 सितंबर से क्लास स्टार्ट है, 5 दिन का मौका है, कोई डेमो क्लास नहीं है। अब बच्चा डेमो में समय वेस्ट नहीं करना, exampur ऑफिशियल एप्लीकेशन पर फाउंडेशन क्लास चल रही है, इससे अपना बेस बनाओ। 10 तारीख से आपकी मेन क्लास शुरू होंगी। लाइव क्लास की वीडियो पीडीएफ, उसके साथ आपको जो लाइव लेंगे लाइव, जो लाइव नहीं ले सकते उसके बाद में रिकॉर्डेड, रोजाना प्रैक्टिस पेपर हर क्लास के साथ, क्लास में भी प्रैक्टिस होगी, साथ ही मतलब टेस्ट सीरीज भी इसमें आपके लिए अवेलेबल होगी। बहुत ही बढ़िया टीम है। मैं पूरा स्टैटिक जी के विविध जो इसमें कला संस्कृति खेलकूद योजनाएं इस प्रकार के जो डीप खूब पूछता है, टेनिस रैकेट की लंबाई चौड़ाई, लंबाई चौड़ाई तो छोड़ो टेनिस बॉल की भी बताओगे तुम। Preeti ma'am reasoning, Vipul sir maths, Abhishek sir Hindi, Suyash sir history, Harendra sir polity, Vineet sir geography, science Rajni sir, English Aanchal ma'am. एक से एक बढ़कर। और कितनी फीस में? दो सौ उनचास। किसके लिए की गई है? गांव देहात में बैठे हुए उस अपने छोटे भाई छोटी बहन जो एक एक रुपए के लिए परेशान होता है, पैसा तुम्हारी राह में रुकावट नहीं बनेगा। यह रुकावट वाला पैसा नहीं है ढाई सौ रुपए की फीस, यह तुम्हें अपने जैसा बनाने की है कि जब गांव देहात से गरीब परिवारों के बच्चे सिलेक्शन लेंगे उससे क्या परिवर्तन आता है वो हमने अपनी आंखों से देखा है। उस जुनून तक तुम्हें पहुंचाने के लिए तो आप कहीं से तैयारी करें। अब सभी लोग एक बार exampur ऑफिशियल एप्लीकेशन के सलामी बैच से तैयारी जरूर करें। वादा करो कि मेरी बात को एक बार सुनोगे और जनवरी फरवरी में पेपर होगा, ये 4 महीने मुझे दे दो, 40 साल की जिंदगी अगली, और कहो तो उसके बाद की भी जिंदगी, रिटायरमेंट के बाद की जिंदगी खूबसूरत ना हो जाए, आके बता देना।